आज की वीडियो में हम लोग एक काफी complex email verification बाइपास के बारे में बात करने जा रहे हैं तो यहाँ पर simple सा हमने एक account create कर ले रहा है और यह bug पैच हो चुका है इसलिए मैं आपको फीडियो प्योसी भी दिखा रहा हूँ तो यहाँ पर हमें account create कर रहे हैं जिसको हम verify ही नहीं करेंगे जबकि verification लिंक एक जाएगा इसलिए हमने इसका नाम दे दिया नॉन verified ठीक है तो देखते हैं अभी यह verify करने के बाद प्रोसीड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें account को activate करना होगा उसे use करने के लिए मतलब इसमें कुछ भी modification करनी है तो पहले हमें activate तो करना ही होगा यहाँ पर हम एक बार refresh करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर account activation का link आ चुका है कि पहले confirm करो तभी login कर पाऊगे लेकिन हम क्या try कर रहे हैं कि हम unverified account को एक बार login करके देख रहे हैं तो ध्यान रहे हैं कि हमें पर्ग में request को intercept करना है अभी हमने किया login तो अब सारा खेल यहीं का है अब हम request को forward करेंगे तो हम एक special endpoint मिलेगा उसी को मदद से हम पूरे इस तरीके को bypass करेंगे अभी हमने request को forward करा एक बार और अब यहाँ पर देख सकते हैं एक special endpoint मिल गया है जेसन इसका extension है verify email और जो हमारा unverified account है यह जिस email से हम login कर रहे है credentials बिल्कुर ठीक है लेकिन confirm नहीं हुआ है उसको एक ID देदी अब इसको हम भेज देंगे अपने repeater repeater भेजने वाद इसको एक बार send कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हो जो account unverified है उसकी काफी सारी details पर लगए जैसे उसका email address और यहाँ पर देख सकते हो email confirm false यह यह confirm हुआ ही नहीं है ठीक है अब इसमें एक twist है अब हम एक और account create करेंगे पहले इसकी सब cookies क्लियर कर देते हैं कुकी क्लियर करने के बाद एक हम ऐसा account create करेंगे जिसको हम verify भी करेंगे ठीक है तो अभी तक देखिए यह थोड़ा complex शरीक है आपको ध्यान से देखना पड़ेगा अब पहले तो हमने एक account create और verify नहीं किया है अब एक दूसरा account create करेंगे उसको हम verify भी करेंगे तो यहाँ पर नाम देदी है verified क्यों क्योंकि हम इस account को verify करने वाले हैं देख सकते हैं email दूसरी है ठीक है आगे बढ़ते हैं verification पर प्रोसीड करा यहाँ पर हमारा confirmation के लिए link आगया ठीक है और हमने इस पर click करके उसे यह दिख सकते हैं ज्यादा इसके पर यह confirm आगे है confirm email आटर इस पर click किया अपना account confirm करके हम सीधे अपने आगे एक बार इसको log out करते हैं और फिर से login करते हैं verified account को इसको हमने confirm कर दिया ID password बर्क ने intercept कर दिया और वही endpoint हम इसके लिए भी हमें पतल लाएगा बस identify अलब होगा forward कि यहां पर एक बार शायद password गलत हो गयता है कोई बात नहीं बिवारण से ट्राई करते हैं तो आपकी बार password से डालके फिर से इंटरसेप्ट करा इसको forward करते हैं फिर एक बार गलत हो गया चान नहीं कोई बार तो अपकी बार हो जाएगा तीसरी बार में इसको forward किया जी आपकी बार ठीक है तो अब verify यह आगे देख सकते हैं इसके लिए यह वाला endpoint आगे इसका identify अलग है यह जेसन यह देखिए उसमें था verify email dot json इसमें index dot json ठीक है क्योंकि यह verified हो चुका है इसलिए इसका index dot json मिला ना कि verify email dot json अभी इसको रिपीटर में भेज के एक बार चेक कर लेते हैं तो इस यूजर के में सब details मता लग जाएगी कि यह verified है देख सकते है email address और यह आदमी हो गया confirm इसलिए true parameter set है अब अब यह देख सकते हैं यह हमारा unverified account है false लेखा है ना अब हमें account में करना है login जो verified है simple से हम उस account में आगा जो verified है अब हमें यहाँ पर कोई भी चीच मोडिफाय करना है आप password कर सकते हैं आप यहाँ पर कुछ create कर सकते हैं members को add कर सकते हैं मतलब आप कुछ भी कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर एक यह है कि अब हम bypass करेंगे जो verified नहीं हुए यह हमने change करा और यह request हमने repeater में भेज़दी चेंज करने वाली यह देख सकते हैं verified अकाउंट आई इसकी request भेज़दी repeater में अब यहाँ पर देख सकतो हम क्या कर रहे हैं हम अपना नाम चेंज कर रहे हैं और यह हमारी email है verified वाले की तो पहली नजर में आपको देखती इसमhn्हγण में आया हूगा इसरी चंज कर देतें तो ठीक है इमेल चेंज कर देते हैं यह देख सकते हो अनचांट की ईमेल कन्फियम पॉल्स इससे इमेल चेंज कर देते है तो अब मैं थोड़ा इसक्प नहीं करता हूं क्यों रहना confusion हो सकते हैं लोग इसका नाम है ठीक है यह unverified email लिख दिया हमने confirm नीव है account और इसका नाम हम ने change कर दी बाइपास और पहले क्या था नाम non verified यहां पर देख सकते हैं non verified account लिखा यहां अब क्या करना है इतने से काम नहीं बनेगा हमें इस endpoint के संसंग इस बंदे की कुकी भी तो मिली है तो इन कुकी को कर लो copy को और इससे कर दो Verified वाले से replace कर दी अब क्या करना इतने से भी काम नहीं चलेगा इसका CSRF token अलग है Unverified वाले account का और verified वाले account का अलग है तो अब इसका CSRF token भी copy करके वहाँ पे उस वाली request में change बादो यह हमने कर दिये change और हमने कर दिये send तो हमें यहाँ पे कोई भी error नहीं मिला 204 no content इसका मतलब है changes perfectly हो चुके है अब यह देख सकते हैं अभी हमारे पास जो नाम था non verified जहाँ पे email confirm भी नहीं होई है तो हम login तो करी नहीं सकते थे लेकिन हमने उस request में नाम change कर दिया तो एक बार यहाँ पे changes हुए हैं या फिर नहीं उसको check करने के लिए इस request को send कर देते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं successfully हमने नाम change कर दिया और हम password भी change कर सकते हैं और जबकि आप देख सकते हैं यह हमारी email confirmed नहीं है और हम login भी नहीं कर पा रहे थे तो यह bypass इसलिए हुआ कि ग्राफिकल interface से तो हम नहीं कुछ कर सकते लेकिन इस request से केबल एक आपको चाहिए verified account एक चाहिए non verified account तो यहाँ पे देख सकते हैं successfully हम कर चुके तो इससे यह इसका impact यह है मालो मैंने आपकी email यूज करके account create कर दिया तो अगर आपको पता लग गई यह बात अगर आप company को बताओगे भी तो वो क्या कहीए जब तक आप अपने तरफ से link पर click नहीं कर होगे तब तक वो आपका account को change नहीं कर तक थे लेकिन यहाँ पर हम कर पा रहे हैं तो अब इस पूरे मसले की जड़ क्या थी वो आपने शायद ध्यान दी है या नहीं वो तो मुझे नहीं पता मैं एक वारा दिखा देता हूं यहां पर time stamps है यह जब हम CSRF token को copy कर रहे थे non verified account वाले को यहां पर देख से तो यह हमारा non verified account है यह वाला यहां पर देख से तो non verified वाला उपर निकल गया यह देख से तो non verified email confirmed false तो मैं यह बता रहा था कि यह हुआ कि यहां पर जब CSRF token अब यह कि हमें parameter edit enabled true यह उस बंदे के लिए भी site है जिसने की account को verify नहीं कर जखा है तो यह तो बात गलत होगी ना जब उसका verified ही नहीं हुआ तो वह login कैसे कर पा रहा है तो वह edit कैसे कर पा रहा है तो यही था इस वीडियो में उम्मीद आपको समझ में आया हो हो सकता अभी भी कुछ दिक्कत हो तो इस steps में सारे आपको description में दे दूँगा तो मलता हैं फर किसी अगली वीडियो में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद है